इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं फ्रेंड्स कि अगर आपको अपने iq के हमाल Phone X settings मिल रहा है Smart Bakard, तो आप इस स्मार्ट bagues की पूरी settings को आप कैसे अपने फोन में यूज कर शकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं चलिए ज्यादा समाई ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं वड़ो से पहले चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा यह सेटिंग्स कैसे और कहाँ पर मिलता है इसके लिए IQ फोन की सेटिंग्स पर जाकर नीचा आना है नीचा अगर आपका मोबाइल का स्क्रेन लॉक करके आफ करके रखा हुआ होगा तो आप जैसे ही दोस्तों देखिए फिंगर को नीचे से टच करके दोस्तों ऊपर की ओर स्वाइब करेंगे तो हाँ पर आपका स्क्रेन लाइट जल जाएगा और अगर आपके फोन में कोई लॉक तो नहीं लगा हुआ होगा तो डारेक्ट आपका मोबाइल का जो है अनलॉक हो जाएगा लेकिन कोई लॉक लगा हुआ है तो उपर की ओर स्वाइब करने पर जो है आपका आपका लॉक मांगा जाएगा लॉक जैसे नहीं डाल देंगे तो वहाँ पर आपका फोन अनलॉक ह जाएगा, swipe down to open camera, इस settings को अगर आप यहाँ पर click करके on कर देते हैं, तो देखिए screen जब आपका off रहेगा, तो दोस्तों जब आपका screen off रहेगा, तो उस time जब आप अपने finger को नीचे से touch करके दोस्तों ऊपर की और swipe करेंगे, तो direct वहाँ पर आपका camera का app open हो जाएगा, draw M to play music, जब की settings को on रखेंगे, तो देखिए जब आपका screen off रहेगा, तो उस time जब आप अपने finger से दोस्तों yum दोस्तों draw करेंगे, इस तरह के से, देखिए, अगर आप इस तरह के से yum draw करेंगे, तो आपके phone में कोई भी गाना, music या audio होगा, तो दोस्तों वह दोस्तों play हो जाएग तो देखिए जब आपका screen off होगा, तो जैसे ही आप अपने finger को screen पर touch करके, दोस्तों right side के और इस तरह के से slide करेंगे, तो आपका गाना change हो जाएगा, यानि कि music आपका change हो जाएगा, मतलब दोस्तों next music जो है play हो जाएगा, और draw w to launch whatsapp का, इस settings को on रखते हैं, तो screen जब करेंगे, तो direct tap का whatsapp open हो जाएगा, और इसी तरह के से settings है, draw mf to launch facebook का, इस settings को on रखते हैं, तो देखिए screen off रहने पर, जब आप अपने screen पर finger से इस तरह करेंगे, तो आप पर direct tap का facebook open हो जाएगा, और draw e, इस पर आप click करिएगा, इसमें आप gis app को select कर दीजेगा, यहाँ प द्ने, तो आपका वही app open हो जाएगा, डिरिक्ट जिस app को आपने यहाँ पर draw e में select कर रखा, इस और आप का वही आप आप dział और यहाँ अज़िए